ipl 2022 का तीसरा मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और Punjab Kings के बीच खेला गया था, जिसमें Punjab Kings ने rcb को पाँच विकेट से हरा दिया। Punjab Kings ने पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला किया था, जिसके बदले में rcb की टीम ने 20 ओवर में कुल 205 रन का विशाल स्कोर खड़ा कर दिया। rcb के टीम से faf du Plessis ने सबसे ज्यादा अट्ठासी रन बनाए। Punjab Kings के लिए गेंदबाजी करते हुए अर्शदीप सिंह ने एक विकेट और राहुल चहर ने एक विकेट निकाले। उसके बाद बल्लेबाजी करने आई Punjab Kings की टीम। Punjab Kings की शुरुआत तो बहुत ही अच्छी हुई थी। कप्तान mayank agarwal के साथ धवन ने 50 रन से ज़्यादा की साझेदारी की, जिसके बाद बल्लेबाजी करने आए भानुका राजपक्षा। भानुका राजपक्षा ने मात्र 22 गेंद में 43 रन बनाए। जब वह बल्लेबाजी कर रहे थे तो ऐसा लग रहा था पंजाब का जीत तय है, लेकिन उसके विकेट जाने के बाद पंजाब फिर बैकफुट पर आ गई थी। लेकिन उसके बाद बल्लेबाजी करने आए ओडेन स्मिथ। ओडेन स्मिथ ने मात्र आठ गेंद में 25 रन ठोक डाले, जिसके बदौलत पंजाब ने मात्र 19 ओवर में ही अपना टारगेट चेस कर लिया था। rcb की तरफ से गेंदबाजी करते हुए मोहम्मद सिराज ने दो विकेट, अक्षदीप ने एक विकेट, हसरंगा ने एक विकेट और हर्षल पटेल ने एक विकेट निकाले। इस मैच के प्लेयर ऑफ द मैच रहे ओडेन स्मिथ। ओडेन स्मिथ ने मात्र आठ गेंद में 25 रन बनाए थे।